तो हलो एंट बेलकम अगें दोस्तों लियो मूवी ने जो तबाही मचाई है भाई ओपनिंग इसने इतनी सॉलिड करी है ओवरसीज से जो अभी तक की जाइंट मूवी जो रिकॉर्ड में बैठी थी ट्रिपल आर, बाहु बली टू, केजी अफ टू, जवान, पठान इन सारी मूवीज के रिकॉर्ड को इसने बीट डाउन कर दिया, डे वन पर ओवरसीज में कलेक्शन के मामले पर, वाई साब अभी सुरुवात से मैं अगर आपको बताऊंगा, डे वन में ट्रिपल आर ने ओवरसीज से कितनी कमाई करी थी, 67 करोंड, जो नमबर वन पे बैठी थी अभी तक की, सेकेंड नमबर पर थी बाहुबली टू, जिसने 65 करोंड की कमाई करी थी, और थर्ड नमबर पर थी पठान, जिसने 40 करोंड की खतरनाक कमाई करी थी, ओवरसीज से, डे वन में ओपनिंग के मामले में, उसके बाद जवान थी, जिसने 49 करोंड, 40 लाग का huge collection कि तक बैठी थी, जो भी पांचवे नमबर तक बैठी थी, लियो मूबी जब आई है, लियो ने परसों जब ओपनिंग करी है, वैसा आप ना की सेकेंड ना की थर्ड, सीधे फर्स नमबर पर जाकर ये मूबी बैठी है, जिसने ओवरसीज से कितनी कमाई करी, 67 करोंड, 30 क्लेक्शन आया है इस मूबी से, नॉर्थ अमेरिका से, जिसने 21 करोंड, 3 लाग का कलेक्शन किया था, नॉर्थ अमेरिका से, उसके बाद UAE से, युनाइटेड अरब एमिराज से इसने कलेक्शन किया था, 11 करोंड, 30 लाग का, उसके बाद rest of the gulf कंट्री से इसने कमाई करी थी, 8 करोंड, 60 लाग की, उसके बाद UK प्लस Ireland को मिला कर, इस मूबी ने 5 करोंड, 39 लाग की कमाई करी थी, सिंगापॉर से भी अच्छा खासा कलेक्शन देखने को मिला, 3 करोंड, 80 लाग, औस्ट्रेलिया से ये मूबी 2 करोंड, 27 लाग का कलेक्शन करते नजर आई थी, और 13 लाग का हिज, हिज करा है, तो इन सब कंट्रीज को मिला कर, टोटल होता है, योवरसीज से डे वन पर कमाई, 66 करोंड, 30 लाग, हिज, हिज कलेक्शन, अभी त्रिपल अर नंबर वन पर थी, जिसने 67 करोंड का घुज कलेक्शन कर रखा था, अभी लियो मूबी ने बाई ग रीजन को कवर अप किया था and खासकर हिंदी रीजन को कवर अप किया था लेकिन ली ओ के मेकर्ज ने हिंदी को इतना ज़्यादा फुटेज नहीं दिया क्या क्योंकि नैशनल चेंज सए और मल्टी प्लैक्स में इसका कोई बोलबाला नहीं है अगर सिर्फ लियो ही लियो चमकता हूँ उस टाइम पर सिंगल स्क्रीज में भी अच्छा खासा कलेक्शन कर दिये लियो तो overseas से ये movie 67 करोण 30 लाग का कलेक्शन लाकर नमबर वन पर जाके बैठ शुकी है भाई साब huge huge income overseas से बहुत अच्छी पकड बनाई वो इसलिए भी बनाई क्योंकि overseas से एक डेड़ मैने पहले से ही अच्छा खासा प्रमोसन देखने को मिल ला था बहुत जबरदस हाइब सैट कर रखी थी लियो के मेकर्स ने तो अगर इसका overseas से हर दिन का कलेक्शन और भी ज़्यादा अच्छा रहा तो यह movie definitely 1000 क्रोंड easily टच कर जाएगी क्योंकि हिंदी का इस बार कोई इतना अच्छा हाथ नहीं है लियो के साथ that's why कि overseas को बहुत ज़्यादा बूस्ट करना पड़ेगा और overseas से अच्छा कलेक्शन आता भी दिख रहा है अगर यह movie सिर्फ overseas से 300 या 400 क्रोंड ले आती है तो definitely definitely 1000 क्रोंड टच कर जाएगी आपकी क्या रहा है कि यह movie 300 क्रोंड टच कर जाएगी overseas से जो भी आपकी रहा है निचे कमेंट आपके जाना मिलते अगली वीडियो में जाहिए